Hi friends, how are you all? Hope you all are doing great. And आज के इस वीडियो में हम लोग SSC MTS के बारे में बात करने वाले हैं। आज के इस वीडियो के थ्रू हम जानेंगे कि SSC MTS के फॉर्म को कौन-कौन फिल कर सकता है, क्या Eligibility है इसकी और टोटल कितनी वैकेंसी आई हुई है एमटीएस में एंड हवलदार में, एंड क्या सिलेबस है इसका, एंड most important baat भाई तैयारी कैसे करें इसकी। तो इन सब बातों को जानने के लिए जुड़े रहिए हमसे वीडियो के एंड तक। तो चलिए टाइम को वेस्ट ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं फॉर्म सबमिशन का जो डेट है, तो 27 जून से फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो गया है और लास्ट डेट है 31 जुलाई। तो 31 जुलाई से पहले पहले सभी लोग अपना फॉर्म फिल कर लीजिए जिन लोगों को भी फिल करना है। फिर बात करते हैं हम लोग इसकी Eligibility के बारे में, कौन-कौन इसे इस फॉर्म को फिल कर सकता है। तो इस फॉर्म को फिल करने के लिए सबसे पहले तो आपका टेंथ पास होना ज़रूरी है, प्लस में आप 18 इयर्स के होने चाहिए, मिनिमम 18 इयर्स। एंड अगर मैं बात करूँ इसकी वैकेंसीज़ की, तो इसमें टोटल इस बार वैकेंसीज़ आई हुई हैं 8326 अराउंड। तो इसमें जो एमटीएस के पोस्ट हैं ये आए हैं 4887 और हवलदार के जो पोस्ट है 3439। ये जो एग्ज़ाम होता है कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होता है और इसका जो सिलेबस है, तो अगर आप सिलेबस को देखें तो कुछ इस टाइप का है। सबसे पहले हम इसको देख लेते हैं क्या पैटर्न है इस एग्ज़ाम का। तो इस एग्ज़ाम में दो सेशन में एग्ज़ाम होता है, सेशन वन एंड सेशन टू, दोनों एक ही बार में हो जाते हैं। ऐसा नहीं है कि सेशन वन हुआ तो आपको टाइम मिला फिर सेशन टू में, नहीं, सेशन वन ख़त्म हुआ जैसे ही सेशन टू स्टार्ट हो जाता है। तो सेशन वन में जो सब्जेक्ट्स, किन किन सब्जेक्ट से क्वेश्चन आते हैं, तो इसमें reasoning एंड मैथ दो दो इन दोनों सब्जेक्ट से आते हैं और बीस बीस क्वेश्चन दोनों से रहेंगे, मतलब कि बीस क्वेश्चन मैथ से एंड बीस क्वेश्चन रीजनिंग से, एंड फोर्टी फाइव मिनट्स आपको मिलते हैं। इसके बाद से सेशन टू स्टार्ट हो जाता है जिसमें general awareness and English language होता है। जनरल अवेयरनेस में आपका करंट अफेयर्स, जीके जीएस, ये सारे टॉपिक्स आ जाते हैं जिसके आपको पच्चीस क्वेश्चंस मिलेंगे। एंड english लैंग्वेज में इसका भी सिलेबस है थोड़ा, और most important baat ये है कि इसमें नेगेटिव मार्किंग है। और अगर मैं इसके सिलेबस की बात करूं तो अब मैथ्स में क्या है, बेसिक मैथ्स आते हैं। ये जो सेशन वन है ना, ये क्वालिफाइंग है। इसमें जो टोटल चालीस क्वेश्चंस हैं, बारह तेरह क्वेश्चंस अगर आपके सही हो गए तो ये आप क्वालिफाई कर लेते हैं। एंड I don't think कि जो भी कोई इस एग्ज़ाम की preparation कर रहा है उसको 40 क्वेश्चन में से 12-13 क्वेश्चन सॉल्व करने में कोई भी प्रॉब्लम होगी, तो 12-13 क्वेश्चंस तो हो ही जाते हैं। बस जो कट ऑफ बनता है ना सेशन 2 में आपका अच्छा नंबर होना चाहिए सेशन 2, तो इसके लिए भी अभी आगे बात करेंगे कि कैसे इसका preparation करना है। पहले syllabus को जान लेते हैं। तो syllabus में हमारा जो मैथ्स रहता है वो बेसिक मैथ्स रहते हैं, जैसे कि आप देख ही सकते हैं इसमें क्या है, whole numbers, LCM, HCF, decimals, fractions, relationship between numbers, fundamental arithmetic operations and BODMAS, percentage, ratio, work and time. अगर देखा जाए तो ये सारे बहुत ही इजी हैं। अगर आप इनमें से uh, कुछ कुछ टॉपिक्स को उठा के अच्छे से कवर कर लेते हैं, उस पर अच्छे से पकड़ बना लेते हैं, तो मैथ्स उतना भी ख़राब नहीं होगा, हो जाएंगे 12-13 क्वेश्चन आराम से। रीजनिंग में भी आ, बहुत अच्छे अच्छे टॉपिक्स हैं, कोडिंग है, कोडिंग डिकोडिंग है, एनालॉजी है, अल्फ़ा न्यूमेरिक सीरीज़ हैं, नॉन वर्बल रीजनिंग है। क्लॉक वाला अगर आप एक बार पढ़ लेंगे तो आपको तो बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएगा। आप इसमें अपना इस और नंबर ले सकते हैं। और रीजनिंग एंड मैथ आप यूट्यूब के किसी भी चैनल से पढ़ सकते हो, 12-13 क्वेश्चन आराम से हो जाएंगे। जो दिक्कत आती है वो सेशन 2 में आती है जनरल अवेयरनेस में। जनरल अवेयरनेस का क्या है कि इसका syllabus थोड़ा अजीब है। अजीब क्या है, सही ही है। इसमें जनरल अवेयरनेस में आपको क्या सब्जेक्ट्स मिलते हैं, history, geography, art and culture, civics, economics, general science and environment studies and current affairs plus में। और जो भी क्वेश्चंस रहेंगे अप टू 10th standard के रहेंगे और बहुत ज़्यादा डीपली पूछता भी नहीं है। कुछ कुछ टॉपिक्स तो इसमें ऐसे हैं कि हाँ उनसे क्वेश्चन आते ही हैं। तो जनरल अवेयरनेस के लिए तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी यूट्यूब का कोई भी एक अच्छा सा चैनल देख लीजिए, उसमें टॉपिक वाइज, जैसे कि पॉलिटी में क्या पूछता है, पॉलिटी में आ, कुछ अमेन अमेंडमेंट वगैरह पूछ लेता है, इम्पॉर्टेंट अमेंडमेंट आप याद कर लीजिए। फिर जीके जीएस में क्या ही आता है, उसमें जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं, कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट है, उनको बजाने वाले कौन है, ये नाम पूछ लेता है। फेमस फेस्टिवल्स पूछ लेते हैं। एंड अगर और भी देखा जाए तो जीके जीएस में जनगणना से पूछते हैं और बेसिक हिस्ट्री, बेसिक ज्योग्राफी, ये सारे क्वेश्चंस पूछ लेते हैं। इकोनॉमिक्स में अगर देखा जाए तो जो पंचवर्षीय योजना होता है इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं, मतलब कि बनने के चांसेस रहते हैं। तो आप इकोनॉमिक्स में एक बार उसको देख लीजिए। आर्ट एंड कल्चर भी ऐसे ही है, तो आप एक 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 बार अगर सारे क्वेश्चंस को देखेंगे ना, सारे टॉपिक्स को, तो ये बहुत ही अच्छे से कवर हो जाएगा। english में क्या आता है, इसमें वोकेबलरी रहता है एंड Vocabulary, grammar, sentence structure, antonyms, synonyms and grammar के कुछ यूजेस आते हैं। कम कॉम्प्रिहेंशन आता है, पैराग्राफ देता है, पैराग्राफ के बेस्ड पर आपको कुछ क्वेश्चंस देंगे जो कि आपको सॉल्व करने होंगे। इसमें पैराग्राफ में जो क्वेश्चंस आते हैं वो आपको पता है कैसे आते हैं, मतलब कि एक पैराग्राफ देगा और उसके बेस पे कुछ क्वेश्चन पूछेगा। तो उस क्वेश्चन में मोस्ट ऑफ द टाइम पोजीशंस के यूजेस से पूछता है कि uh, कुछ रैंडम सा सेंटेंस देगा, मतलब कि पैराग्राफ से रिलेटेड ही, और फिर उसमें से पूछेगा कि इस जगह पे हम किस प्रीपोजिशन का यूज़ करें। तो इसमें english में तो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है बेसिक ग्रामर का। आपको बेसिक ग्रामर सभी आनी चाहिए, तो एक बार उसे देखना चाहिए। एंटोनिम्स सिनोनिम्स भी कभी-कभी पैराग्राफ में पूछ लेता है। एंड ग्रामर के रूल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें रूल्स से भी बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। वन वर्ड सब्सटीट्यूशन आते हैं एंड इडियम्स एंड फ्रेजेस आते हैं। इसमें english के जितने भी टॉपिक्स हैं इसको मैं कवर करने वाली हूँ पंद्रह जुलाई से। पंद्रह जुलाई से एक बैच स्टार्ट हो रहा है जिसमें english के सारे टॉपिक्स को कवर करूँगी। प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो सब सॉल्व होंगे एंड डेली बेसिस पे हम लोग प्रैक्टिस भी करने वाले हैं। एंटोनिम्स सिनोनिम्स डेली हम लोग कुछ कुछ याद करेंगे एंड उसका प्रैक्टिस भी करेंगे। टेस्ट देकर हम लोग अपनी मेमोरी पावर को और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करेंगे एंड वोकेबलरी सीखेंगे। ग्रामर रूल्स डेली डेली हमको सीखने हैं ताकि अभी तो अब ये एग्ज़ाम होगा अक्टूबर या नवंबर में, तो टाइम बहुत है, डेली डेली थोड़ा थोड़ा करके हम लोग पढ़ेंगे तो हो जाएगा। तो चलिए मिलते हैं पंद्रह जुलाई को, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।